Hi guys, welcome back to my YouTube channel GAURAV CROOKS। इस वीडियो में बात करने वाले हैं कक्षा बारहवीं मैथमेटिक्स के शांति गेस पेपर के बारे में। तो पूरा शांति गेस पेपर इस वीडियो में देखेंगे 2023 का, जो कि नया है। सॉल्यूशन आपको पूरा इसमें मिलेगा, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा, बिल्कुल स्किप करने की ज़रूरत नहीं है। आपका एग्जाम अभी नेक्स्ट मैथमेटिक्स का है, तो उसके लिए आपको प्रिपरेशन करनी है। आ, यहाँ पे आप क्वेश्चंस का जो रूल्स है वो पढ़ सकते हैं पूरा। वीडियो थोड़ी लंबी होगी तो पूरा एंड तक देखेगा, पूरा एक्सप्लेनेशन आपको दिया जाएगा। लगभग चार सेक्शंस है यहाँ पे, सेक्शन डी तक। टोटल पेपर आपका एटी मार्क्स का है। तो यहाँ पे हम चलेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, question number one part one. Question one है, relation R on the set A is equal to one two three two fourteen defined as R equal to x y is to three x minus y equal to zero is option A reflexive, symmetric and transitive, option B neither reflex, reflexive nor symmetric and nor transitive, C reflexive, transitive, not symmetric, D reflexive, symmetric and not transitive. तो इसमें से आपको आंसर को पिक करना है। क्वेश्चंस आपको सारे इसमें प्रोवाइड किए जाएंगे, वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना है। क्वेश्चन टू है, है relation R in the set N natural number S defined as R is equal to x y, y is equal to x plus five, x is less than four. तो इसको आपको पूरा प्रिपेयर करना है। अगर आप ये फोर्टी नाइन पेजेस पूरा पढ़ लेते हो तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। लगभग seventy two eighty percent paper जो आता है वो शांति गेस पेपर से ही तैयार किया जाता है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, और अगर लिंक ओपन ना हो तो GAURAV CROOKS लिख के यहाँ पे आप Telegram group ज्वाइन कर सकते हो जाके, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा एच डी क्वालिटी में, तो आपके लिए वो ज़्यादा ईजी रहेगा। ये हमारा ऑप्शनल क्वेश्चन है, इसमें से आप इन क्वेश्चंस को अटैम्प्ट कर लेंगे। सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको यहाँ पे लिख लेने हैं। आपका पेपर जो इंग्लिश का था वो लीक हो गया था, बट ये अभी रिपीट होने वाला है नहीं, तो अभी रियल पेपर्स आने बहुत असंभव जैसी बात हो गई है। लेकिन आपको इन पेपर्स को तैयार कर लेना है। ये जो शांति गेस पेपर्स हैं, अगर आप इसको प्रिपेयर कर लेंगे तो आपको और कुछ पढ़ने की ज़रूरत है भी नहीं। आपका सारा टॉपिक यहाँ पे कवर हो जाता है। होप कर रहा हूँ कि आपको समझ में आ रही है बातें। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। लगातार आपके रेगुलरली वीडियोज़ आती रहती हैं चैनल पे। और साथ ही वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर सकते हैं ताकि उनको शांति गेस पेपर मिल जाए। शांति गेस पेपर काफ़ी बच्चे डिमांड करते हैं बट उनको मिल नहीं पाता है, तो आप इस वीडियो में पूरे जो आंसर्स और क्वेश्चंस हैं वो सारे पढ़ सकते हैं। सेवनटीन क्वेश्चन है, the function f is to R, R be defined by f x equal to two x is dash function. आपको सारे टॉपिक्स बहुत ईजी ईजी ऑप्शनल मिल रहे हैं। अगर आप इनको प्रिपेयर करते हैं तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। लगभग सेम से क्वेश्चंस हैं, इसमें जो न्यूमेरिकल्स हैं वो सारे एग्जैक्ट तो नहीं होंगे बट थोड़ा बहुत डिफरेंस करके यही चीज़ें आएंगी। बाकी जो आगे के बड़े क्वेश्चंस हैं उसका सोल्यूशन आगे लिखा हुआ है। हाँ, तो ये आपके ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस हैं, इनको भी आपको देख लेना है।
कोई भी डाउट आए तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और अगर आपको मुझसे बात करनी है तो आप मुझे Telegram Channel पे भी और डिस्क्रिप्शन ग्रुप में भी मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे हम लोग बात कर सकते हैं। आपका कोई भी डाउट हो तो वहाँ पे क्लियर हो जाएगा। फ्रेंड्स को भी आपने शेयर कर सकते हैं ताकि उनकी भी हेल्प होती रहे। बहुत सारे क्वेश्चन हैं यहाँ पे, टोटल 49 पेजेस का ये शांति गेस पेपर है, बट आप अगर इसको पढ़ लेंगे तो आपके लिए एग्जाम में बहुत हेल्पफुल हो जाएगा। तो हम क्वेश्चन नंबर 1 पार्ट 3 पे आ गए हैं, यानी कि third set of, sorry, M C Qs है ये, तीसरा set. If a matrix has 18 elements then how many numbers of possible orders. मतलब अगर एक मैट्रिक्स में 18 एलिमेंट्स हैं तो कितने नंबर ऑफ पॉसिबल ऑर्डर्स बन सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिला हुआ है, उसको आपको आंसर पर टिक करना है। तो अब हमारे पास आ गया है नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि सेवनटीन्थ है। A and B are asymmetric matrix, show then A B plus B A is. Option आपके सामने लिखे हुए हैं, उनको आपको टिक करना है। जितना ज़्यादा आप शांति गेस पेपर्स को रिवाइज़ करोगे और आप जो आपको सैम्पल पेपर्स मिल रहे हैं वो आपको सारे हेल्प करेंगे आपके एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि ये सब इंपॉर्टेंट जो पेपर्स हैं इन्हीं को देख के पेपर बनाया जाता है। अगर आपको सोल्यूशन भी चाहिए इंपॉर्टेंट सैम्पल पेपर्स के तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं और भी वीडियोस लेके आता रहूँगा। क्वेश्चन नंबर 1 का पार्ट 4 हम आ चुके हैं यहाँ पे एम सी क्यूज़ में। चौथा सेट है ये एम सी क्यूज़ का। यहाँ पे आपको दूसरे चैप्टर से कंटिन्यूटी से एम सी क्यूज़ देखने को मिलेंगे। मेरा बस यही आपको रिक्वेस्ट रहेगा कि जितना आपके पास टाइम है उसको बिल्कुल भी वेस्ट मत करिए। आपके लिए जो टाइम है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप इनमें थोड़ा सा भी अगर प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपका जो पूरा टॉपिक है वो कंप्लीट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो हम यहाँ पे एट्थ पेज तक पहुँच चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 1 का ये पार्ट 5 हमारे पास आ चुका है। ये चैप्टर है डिफरेंशियल डिफरेंशिएबिलिटी, इसको भी आपको पूरा प्रिपेयर करना है। जितने क्वेश्चंस आप यहाँ से कर सकते हो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, उस, मतलब इससे बेटर कुछ भी और हो नहीं सकता है ऑप्शन। पीडीएफ Telegram पे अपलोडेड है, जाके वहाँ पे देख लो। और भी सारे जो पेपर्स होंगे वो सारे के सारे आपको यहीं पे प्रोवाइड किए जाएंगे, यूट्यूब पे भी और टेलीग्राम पे भी। साथ में अभी मैथ्स का और भी मटेरियल हम प्रोवाइड करने वाले हैं यूट्यूब और टेलीग्राम दोनों जगह पे। सॉल्यूशन के साथ सारे पेपर्स आएंगे, तो आपको उसको एक बार देखना है, पढ़ना है, अपने फ्रेंड्स को शेयर करना है। जितना ज़्यादा आप यहाँ पे सपोर्ट कर सकते हो उतना आपके लिए, सॉरी मेरे लिए हेल्पफुल होगा, <laughs> ताकि मैं और वीडियोस बना पाऊँगा। क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आप टेलीग्राम पे नहीं है तो। पर मेरी रिक्वेस्ट ये भी है कि आप टेलीग्राम अगर ज्वाइन कर लेते हैं तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। वहाँ पे आपको पीडीएफ के फॉर्म में सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 1 का पार्ट फाइव सिक्स यहाँ पे आ चुका है। ये चैप्टर है हमारा इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग फंक्शंस। ये चैप्टर के क्वेश्चंस आपके सामने यहाँ पे शो कर रहे हैं।
If f s x equal to two x cube minus fifteen x square plus thirteen x plus one, the interval in which the function is decreasing, इसमें आपको ऑप्शन को टिक करना है। मेरे अकॉर्डिंग ये क्वेश्चंस काफ़ी ईजी होने चाहिए आपके लिए, क्योंकि ऑप्शनल में है, चॉइसेस आपके पास मिल रहे हैं और ये जो चैप्टर्स हैं ये बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं है, सॉल्व करने पे बहुत जल्दी इसका सोल्यूशन आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट सेवन हमारे पास आ गया है। ये क्वेश्चंस हैं आपके अगले चैप्टर से। फिर हम नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन कुछ रीड आउट कर सकते हैं, जैसे कि find of find slope of tangent to the curve y equal to x cube minus x plus one at x coordinate is two. तो ये आपका स्लोप वगैरह यहाँ पे आपको फाइंड करना है टेंजेंट्स का, कर्व्स का। फिर, फिर हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर वन के पार्ट एट में। ये आपका वेक्टर चैप्टर से क्वेश्चन हैं। Which one is the vector quantity of the following, यानी ये कौन सा वेक्टर क्वांटिटी है किलोमीटर का, वेवलेंथ का, डिस्प्लेसमेंट का और टाइम का, ये चारों आपको लिखने हैं। क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट नाइन हमारे पास आ चुका है, ये आपके अगले चैप्टर की तरफ से है, इसको भी आपको प्रिपेयर करना है। सारे ट्रिग्नोमेट्री के जितने भी पेपर्स आपको मिलेंगे सारे आप सॉल्व करते जाइए, आपके लिए उससे बेटर कुछ भी नहीं है कि आप प्रैक्टिस करते रहें। अगर आप पेपर लीक पे डिपेंड कर रहे हैं तो फिर आपके लिए बहुत प्रॉब्लम्स होने वाली हैं। मैं आपसे बस यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप पढ़ाई अपनी बिल्कुल भी ड्रॉप मत करिए, आप क्वेश्चन जितना हो सके उतना प्रिपेयर करते रहिए। पार्ट टेन आ चुके हैं, यानी कि टेन चैप्टर हमारे पास आ गया है, डेफिनेट इंटीग्रेशन। फिफ्टीन पेजेस यहाँ पे हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट सिक्स, सॉरी इलेवेंथ है। यहाँ पे हमको सोल्यूशन लिखना है डिफरेंशियल इक्वेशन का। तो सारे ऑप्शंस आपके सामने हैं, इनमें से कोई एक आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट ट्वेल्थ हमारे पास आ गया है। इसका चैप्टर का नाम यहाँ पे है S T line plane. The distance of the point P A B C from the Y axis is dash. If L M N are direction cosines of a line then L square plus M square plus N square is equal to dash. ये क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं। सेवनटीन पेजेस हमारे कंप्लीट हो गए हैं यहाँ से। क्वेश्चन नंबर फोर हमारे पास आ गया है, जिसमें आपको सॉल्व करना है। आ, ये मैट्रिक्स है, आपको इसको सॉल्व करना है।
फिर using elementary column transformation find the inverse of A. Find the matrix X such that X one two three four five six is equal to minus seven minus eight minus nine two four six. Using property properties of determinants prove, आपको इसको प्रूव करना है। If A equal to five twelve three seven, show that A square minus twelve A minus one is equal to one, sorry zero, hence find A to the power minus one. Question number five में आ गए हैं rule for increasing and decreasing function at x naught. यहाँ पे आपको रूल समझाए गए हैं कैसे आपको सॉल्व करना है। Find the interval on which the following functions are strictly increasing. कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे लगभग नौ क्वेश्चंस दिए हुए हैं। फिर यहाँ पे रूल लिखा है rule to find the local maxima and minima value of functions. तो आपको ये रूल को अच्छे से देख लेना है, ये आपके लिए बहुत काम आएगा। Find the equation of tangent and normal to the curve y equal to one plus two sine x upon cos x at x equal to pi by four. फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ गए हैं, evaluate one plus two sine x upon cos square x d x. Solution भी यहाँ पे आपके सामने लिखा हुआ है, इसको भी आप देख के यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। आपको यहाँ पे सारे क्वेश्चन के सॉल्यूशन भी दिए जाएंगे आगे जो भी मिलेंगे। इवेल्युएशन करना है आपको इसमें सारे का, सारे क्वेश्चंस आपको प्रिपेयर कर लेना है। अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट, नहीं तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इस वीडियो पे लाइक का एम रख रहे हैं टू हंड्रेड लाइक्स, जैसे ही टू हंड्रेड लाइक्स वो कंप्लीट होंगे इसका पीडीएफ टेलीग्राम पे अपलोड हो जाएगा, आप वहां जाके डाउनलोड कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर टेन है evaluate log x d x. सारे क्वेश्चन के सॉल्यूशन साथ में लिखे हुए हैं, तो आपको कुछ भी नहीं करना है, बस सीधा सीधा रीड कर लेना है क्वेश्चंस को और अच्छे से समझ लेना है। आगे भी सेम से क्वेश्चंस हैं और सॉल्यूशन भी उसका लिखा हुआ है। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन इवेल्युएट, उसका भी आंसर है। आपको जो मेथड लिखा हुआ है उसके मेथड से ही सॉल्व करना है। आपका जो पेपर है उसमें स्टेप मार्किंग भी होती है, तो कोई भी स्टेप मिस नहीं करना है, जिससे आपके पूरे नंबर आपको मिलते जाएं। पेपर ख़त्म होने के बाद आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा जैसे कि आपका एग्जाम कैसा गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन आ गया है, find the area of the region included between parabolas y equal to x square and x equal to y square. Given parabola are y equal to x square and x equal to y square. तो इसके हिसाब से आपको सॉल्व करना है, सॉल्यूशन पूरा समझाया गया है कैसे सॉल्व करना है। फिर है fifth question, find the area bounded by the parabola y square equal to nine x and line x equal to two x equal to four in first question quadrilateral sorry.
ऐसे ही आपको सारे क्वेश्चंस में एरिया ही फाइंड करना है इस वाले सेक्शन में। फिर क्वेश्चन नंबर एट में आएंगे, find the unit vector perpendicular to the vector. Read out नहीं हो रहा है तो आप इसको अच्छे से देख लेंगे एक बार। आंसर आपके सामने यहाँ पे साइड में लिखा हुआ है, सभी क्वेश्चंस के आंसर साथ में लिखे हुए हैं। पीडीएफ में आपको क्लियरली समझ में आ जाएंगे। ये जो पेपर है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी में अपलोडेड है, आ, लेकिन जो हमारे पास पीडीएफ आई थी वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी में नहीं थी, तो हमने उसको एडिट किया है, इसलिए थोड़ा बहुत कुछ पार्ट्स जो है वो कट गए हैं, तो उसको आप माइंड मत करिए, करिएगा। सारे क्वेश्चंस के आंसर मेंशनड हैं तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। क्वेश्चन नंबर नाइन में आता है सॉल्व फॉर एक्स, फिर प्रूव दैट, प्रूव करना है आपको इन सारे क्वेश्चंस को। Properties of inverse trigonometrical functions, ये आपको प्रॉपर्टीज़ पढ़ लेना है। क्वेश्चन नंबर टेन में आ गए हैं हम। If x square sorry x to the power two two to the power sorry x to the power two upon three plus y, तो आगे आपको डिफ्रेंसिएशन के क्वेश्चंस दिख रहे होंगे। क्वेश्चन टेन तक हम आ चुके हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर इलेवन का पार्ट ए देख सकते हैं आप, क्वेश्चन भी लिखा है, सॉल्यूशन है उसका। क्वेश्चन टू है उसका भी सॉल्यूशन है। अगर आपसे हो सके तो आप इन क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की एक बार ट्राई करिएगा, इससे आपका जो बेसिक है वो क्लियर रहेगा और एग्जाम में जो भी न्यूमेरिकल्स आएंगे उनको सॉल्व करने में ज़्यादा प्रॉब्लम होगी नहीं। ये जो पेपर्स आपको दिख रहे हैं इनमें से मिलते जुलते क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। एग्जैक्ट क्वेश्चन मैथ में आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस हैं, नंबर्स को चेंज किया जाएगा तो आप वहाँ पे फंस सकते हैं। यहाँ पे कुछ आपको डिफ्रेंशिएशन और इंटीग्रेशन के क्वेश्चंस देखने को मिल रहे होंगे। शेयर कर दीजिएगा इस वीडियो को जितना आप कर सकते हैं। लगातार आपके लिए हार्ड वर्क से वीडियोस बनाई जा रही हैं और आपको प्रोवाइड की जा रही हैं। आने वाले आपके सारे एग्जाम्स यहाँ पे कवर किए जाएंगे। काफ़ी हेल्पफुल आपके लिए ये चैनल आपके ट्वेल्थ कंप्लीट होने के बाद भी। सारे क्वेश्चंस विद सॉल्यूशन अवेलेबल हैं, कुछ भी नहीं करना, बस स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आप चाहें तो, या फिर स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लीजिए। वीडियो तो है ही, अभी आपके पास काफ़ी टाइम है तो आप इसको प्रैक्टिस करके एग्ज़ाम में जा सकते हैं ताकि आपके अच्छे मार्क्स आएँ।
आपके अगर छोटे भाई बहन भी हैं तो उनको भी आप शेयर कर सकते हैं इस चैनल को, जिससे कि वो सब्सक्राइब करके रखें। आगे उनके भी पेपर्स होंगे तो उनको प्रोवाइड किया जाएगा। ऐसे शांति गेस पेपर अगर आपको किसी और सब्जेक्ट का चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि आपको किस सब्जेक्ट का शांति गेस पेपर चाहिए। Telegram group ज्वाइन करना मस्ट मस्ट इसलिए है क्योंकि वहाँ पे कभी-कभी ऐसा होता है कि वीडियोस नहीं बन पाती हैं, तो डायरेक्टली हम टेलीग्राम पे अपलोड कर देते हैं। वहाँ पे आपको पूरी हेल्प हो जाएगी पीडीएफ के साथ। क्वेश्चन 19 तक हम आ चुके हैं यहाँ पे। टोटल 49 पेजेस का ये पीडीएफ है। थोड़ा टाइम ज़्यादा लग रहा है, अगर आप चाहें तो वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड पे रख सकते हैं, या फिर जहाँ कहीं भी आपको लगे वहाँ पे आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हो, जिससे आपका सॉल्यूशन आप क्लियरली यहाँ पे देख सको। और मेरा ये आपको सजेशन है कि आप जो वीडियो देख रहे हो उसकी क्वालिटी 720 पिक्सल पे रखो, ताकि ज़्यादा पिक्सल में फटना फटे ना पिक्सल्स और आपको वीडियो क्लियर दिखे, पीडीएफ आपको क्लियर रहे, नहीं तो क्वेश्चंस आपको समझ में नहीं आएंगे। इसके बाद हमारी और भी वीडियोज़ आ रही हैं शांति गेस पेपर के साथ। हिस्ट्री की अगर आपको कोई फ्रेंड है तो उसको आप शेयर कर सकते हैं। लेट पीपल नो कि हमारे पास एक चैनल है GAURAV CROOKS, जो कि प्रोवाइड कर रहे हैं सारे पेपर्स आपको, शांति guess papers, important papers, important updates जो भी हैं, सारा कुछ आपको यहाँ पे वन स्टॉप सॉल्यूशन मिल रहा है। Find the area bounded by x equal to A T square, y equal to two A T, between plus equal to one plus equal to two. Area between curve is solution आप देख सकते हैं। Find the area between, sorry, find the area under the ellipse x square upon a square plus y square upon b square equal to one. तो आपको यहाँ पे एरिया फाइंड करना है। Rules to solving differential equations, variable separable, आप ये रूल्स पढ़ लीजिएगा। ये रूल्स काफ़ी बेनिफिट, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि अगर आप इनको प्रिपेयर कर लेंगे तो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में प्रॉब्लम नहीं होगी। Solve the following differential, differentiation equations, d y upon d x equal to one minus cos x upon one plus cos x.
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व और पार्ट जो आपको मिलता है क्वेश्चंस और में जो आते हैं, इसको भी आप अटेम्प्ट कर लीजिएगा। सारे डिफरेंट डिफरेंशिएशन के क्वेश्चंस हैं इसमें भी। As much questions as you can practice. Question number thirteen आ चुके हैं। Two bags contain six red and three black, five red and six black balls. One ball is drawn at random from one of bags and found to be red. Find the probability that it was drawn from the second bag. Probability find करनी है आपको यहाँ पे, तो आपको let E one be the event that the ball was drawn from the first bag and E two be the event that ball was drawn from the second bag. तो ये प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन हैं, काफ़ी ईजी होता है प्रोबेबिलिटी चैप्टर। अगर आप इसको थोड़ा अच्छे से पढ़ेंगे तो आपके लिए बहुत ईजी होगा ये। इन क्वेश्चन को सारा सॉल्व कर लीजिएगा। आपका जो बेसिक है वो इसका क्लियर होना चाहिए, फॉर्मुलेशन जो भी है वो क्लियर हो तो आप क्वेश्चन को सॉल्व करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। बायस थ्योरम यहाँ पे यूज़ किया गया है। फिर यहाँ पे Gurleen throws a die, if she gets a five और six she tosses a coin three times and notes the number of heads. If she gets one two three और four she tosses a coin once and notes whether a head, head और a tail is obtained. If she option, uh, obtains exactly one head, what is the probability that she threw 1, 2, 3 or 4 with die? तो ये सारे क्वेश्चंस मेरे को बहुत ज़्यादा कठिन नहीं लग रहे हैं, इसको भी आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा क्योंकि प्रोबेबिलिटी से क्वेश्चंस आते हैं और आपको कम से कम आठ दस नंबर क्वेश्चंस यहाँ पे अगर देखने को मिलते हैं तो आपके लिए बहुत ईजिली वो ऑब्टेनेबल रहेंगे। यहाँ पे आपको एक कंडीशन दिया गया है जिसके बेस पे आपको फाइंड करना है A minus one from equation. Question number fourteen है, solve the following by using matrix method. Matrix method से आपको इन इस इक्वेशन को सॉल्व करना है। Two y plus z equal to seven, x plus three z equal to eleven, two x minus three y equal to one. यहाँ पे ये गिवन है। Solve the following by using matrix method, यहाँ पे फिर से लिखा हुआ है x plus two y minus three z equal to six, x three x plus two y minus two z equal to three, two x minus three y plus z equal to two. फिर आंसर भी साइड में लिखा हुआ है। सॉल्यूशन के साथ भी कुछ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देख लीजिए with solution. Question number two है इसका, find the S D between the lines whose vector equations are dash. ऐसे ही आपको find the S D between the lines through the point A six comma two comma two and B minus four comma zero minus one in direction ratio. तो इसका भी आंसर आपको नाइन दिया हुआ है साइड में। Find the image of the point one three four in the plane x minus y plus z equal to five. ये क्वाड्रेंट के क्वेश्चन हैं आपके सामने ग्राफ के, इनको आपको सॉल्व करना है।
Find equation of the plane passing through the points minus two six minus six. तो आपको इक्वेशन फाइंड करना है उसके लिए जो आपके तीन टर्म्स दिए हुए हैं। Find the equation of the plane passing through the points minus one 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 and minus one minus one one and is perpendicular to the plane. ऐसे ही आपको सारे इक्वेशंस को फाइंड करना है यहाँ से। फिर हम क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे आ जाते हैं। Solve the following L P P graphically, minimise and maximise. यहाँ पे ग्राफ्स का यूज़ करना है आपको, ग्राफ लेके। Attempt as much question as you can. Exam में जितना भी आपसे हो पाए उतने क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर लीजिए, छोड़ के नहीं आना है, ताकि आपके चांसेस रहें कि आपका क्वेश्चन सही है। स्टेप मार्किंग के भी मार्क्स मिलते हैं, जितना आपको पता है उतने से ट्राई करेंगे तो आपके क्वेश्चन के आंसर आने के चांसेस रहेंगे। बाकी आगे भी आपके लिए ऐसे वीडियोस लेके आते रहेंगे। अभी इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, वीडियो को लाइक करके फ्रेंड्स को भी शेयर कर सकते हैं। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thank you, all the best for your plus two examination.